Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम बात करेंगे शीट ऑप्शंस के बारे में, यानी excel में एक न्यू शीट कैसे बनाई जाती है और अगर शीट को डिलीट, रीनेम या हाइड करना हो तो वो किस तरह करते हैं। शीट ऑप्शंस में आज हम इन सभी पॉइंट्स को स्टेप बाय स्टेप क्लियर करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे न्यू शीट के बारे में। देखिए, न्यू शीट हम किस तरह से इंसर्ट करते हैं उसके कई सारे तरीके हैं। सबसे आसान तरीका यह है कि हमें यहाँ नीचे जाना है और यहाँ न्यू शीट पर क्लिक कर देना है, तो आप देखेंगे एक नई शीट आपकी इंसर्ट हो जाएगी। तो सबसे आसान तरीका ये था। देखिए, इसके अलावा दूसरा तरीका ये है कि आप यहीं पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर वर्कशीट ऑप्शन आएगा और उसके बाद आपको ओके करना है, तो आप देखेंगे एक और शीट यहाँ इसके जस्ट बराबर में बन जाएगी। तीसरा तरीका यह है कि हम शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ अगर हम F11 प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे एक और शीट यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगी। इसके अलावा चौथा तरीका यह है कि आप ऊपर जाएंगे यहाँ पर सेल्स में और यहाँ नीचे आपको सबसे लास्ट में ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट शीट। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो भी हम नीचे एक शीट इंसर्ट करा सकते हैं। तो ये तरीके होते हैं शीट को इंसर्ट कराने के। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ते हैं रीनेम करने के लिए शीट को। शीट का अगर आपको नाम चेंज करना है तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर नीचे राइट क्लिक करना है और यहाँ ये आपको ऑप्शन मिलेगा रीनेम करने के लिए। आपको रीनेम करना है और इसके बाद आप जो भी नाम यहाँ पर देना चाहेंगे वो नाम आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो किसी भी शीट का नाम चेंज करना है तो आप उस पर राइट क्लिक करके रीनेम करके भी कर सकते हैं, या दूसरा तरीका ये होता है रीनेम करने के लिए कि हम वहीं पर जिस शीट को भी रीनेम करना चाहते हैं हम उसी पर डबल क्लिक करेंगे और उसके बाद जो भी हम नाम देना चाहेंगे उस शीट का नाम वहां पर दे सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर नाम उसका चेंज हो जाएगा। इसके बाद थर्ड ऑप्शन है डिलीट शीट। शीट को किस तरह से डिलीट किया जाता है, तो देखिए शीट को डिलीट करने के लिए आप राइट क्लिक करेंगे यहाँ से और यहाँ से जाकर उसको डिलीट करा देंगे। ये डिलीट करने का तरीका है, यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, इस तरह से आप उसको डिलीट कर देंगे। दूसरा तरीका यह है कि आपको यहाँ ऊपर जाना है सेल्स में और यहाँ जाने के बाद में आपको ऑप्शन मिलेगा डिलीट शीट। अगर आप किसी वर्कशीट को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके भी डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं मूव शीट के बारे में। मूव शीट का मतलब होता है शीट को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना। तो देखिए मूव करना बहुत आसान है। आप क्या करेंगे, यहाँ से पकड़कर अगर आप इसको आगे ले जाना चाहते हैं तो इस तरह से करके आप इसको आगे ले जा सकते हैं। मतलब उसकी सीक्वेंस अगर आपको चेंज करनी है, देखिए यहाँ पर मैक्सिमम मिनिमम वाला ये आपको टेबल दिया हुआ है, इसके जस्ट बराबर में शीट ऑप्शन है, इसके बराबर में काउंट है और यहाँ शीट वन है। अगर इस शीट वन को हम एवरेज से पहले लाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ इसको इस तरह से पकड़ेंगे और इसके जस्ट बराबर में यहाँ एवरेज के आगे लाकर रख देंगे, तो ये एवरेज के आगे आ जाएगी शीट। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये होगा कि यहाँ से जाकर भी आप मूव करा सकते हैं। देखिए ये ऑप्शन दिया हुआ है आपको मूव और कॉपी। ये जो शीट वन है इसको हम काउंट वाली शीट से पहले ले जाना चाहते हैं तो राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें मूव और कॉपी पर जाना है और इसके बाद आपको यहाँ क्या करना है, काउंट वाली शीट पर पहुंचना है और ओके करा देना है।
तो देखिए ये काउंट वाली शीट से पहले दिखाई दे जाएगी आपको शीट वन। इस तरह से फिर से आपको राइट क्लिक करना है, यहाँ से मूव कराना है। इस बार आप शीट वन को एवरेज वाली शीट्स के बराबर में ले जाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको एवरेज पे जाना है और यहाँ से ओके कर देना है। तो आप देखेंगे एवरेज के जस्ट बराबर में आ जाएगी शीट वन। तो इस तरह से हम शीट को मूव करा सकते हैं कहीं भी। इसके बाद देखिए अगला ऑप्शन दिया हुआ है हाइड करने के लिए शीट को। अगर हम हाइड करना चाहते हैं, हाइड मीन्स होता है छुपाना, किसी शीट को हम छुपाना चाहते हैं, यानी ये शीट वन है, इसको हम हाइड करना चाहते हैं, तो यहीं पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको हाइड का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए शीट वन यहाँ से हाइड हो जाएगी। इसके बाद देखिए यहाँ जो IICA वाली शीट है इसको भी हम हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा हाइड, यहाँ से हम इसको हाइड कर लेंगे। ये दोनों शीट देखिए हाइड हो चुकी हैं। अगर हम इसको फिर से अनहाइड करना चाहते हैं, यानी देखना चाहते हैं, शो करना चाहते हैं, तो राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अनहाइड। अनहाइड पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए जो जो शीट आपकी यहाँ पर हाइड है वो आपको लिस्ट के अंदर दिखाई दे जाएंगी। यानी ये दो शीट हमने हाइड की थी, दोनों शीट आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। अगर हम IICA को अनहाइड करना चाहते हैं तो देखिए IICA वाली शीट हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। इसी तरह से फिर से हम किसी भी शीट पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से अनहाइड पर जाएंगे और शीट वन को भी अनहाइड करना चाहते हैं तो ओके करने के बाद इसको भी हम अनहाइड कर सकते हैं। इसके बाद देखिए सबसे लास्ट में हम बात करेंगे टैब कलर के बारे में। टैब कलर का मतलब होता है जो आपको नीचे शीट्स के नाम दे रखे हैं, ये अलग-अलग टैब्स हैं एक तरीके से, IICA tab, average tab, sheet one tab, count tab. अगर हमें काउंट वाले टैब पर कोई कलर डालना है तो हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से टैब कलर पर जाएंगे और इसके अंदर येलो कलर फिल कर देंगे। तो आप देखिए जब शीट वन पर आप जाएंगे तो आप काउंट को देखिए यहाँ पर ये येलो कलर में आपको दिखाई देगा। इसी तरह से राइट क्लिक करने के बाद मैं शीट वन पर टैब कलर से जाकर रेड कलर लगा देता हूं तो देखिए आपको यहाँ पर जो शीट वन है वो रेड कलर में दिखाई देगी। तो इस तरह से हम चाहें तो टैब कलर से जाकर अलग-अलग कलर यहाँ पर लगा सकते हैं। तो आप देख पाएंगे काउंट में आपको येलो कलर मिलेगा, शीट वन में रेड कलर और एवरेज के अंदर आपको ग्रीन कलर दिखाई दे जाएगा। तो ये थे शीट ऑप्शंस। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि excel में न्यू कॉलम और रो कैसे इंसर्ट किए जाते हैं।